प्रेंका वाड़रा की वजह से राहूल गांधी का वाइनाट तो खत्रे में पढ़ ही गया केरल में कॉंग्रिस की सबसे बड़ी सहयोगी पार्टी मुस्लिम लीग गठ बंधन तोड़ने पर आमादा हो गई इस बात की भनक लगते ही कॉंग्रिस में हरकम मच गया केरल कॉंग्रिस के निता और पार्टी के बड़े निता मुस्लिम लीग को मनाने में जुटे हैं लेकिन अभी मामला खत्म नहीं हुआ है असल में प्रेंका वाड़रा ने रामंदर निर्मान की तारीफ की थी और इस बात से मुस्लिम लीग नाराज हो गई है मुस्लिम लीग ने प्रेस्ताव पास किया जिसमे प्रेंका गांधी के बयान को अनुचित और खलत समय पर दिया गया बताया गया केरल में विधान सभा के चुनाव करीब हैं और ऐसे में मुस्लिम लीग के नाराज होने से केरल की सत्ता में वापसी की राह देख रही कॉंग्रेस के लिए मुश्किलें खड़ी हो गई हैं जिस वाइनाड से राहूल गांधी लोकसभा चुनाव जीट कर संसग पहुँचे उस जीट में मुस्लिम लीग की सबसे बड़ी भूमी का थी क्योंकि वाइनाड मुस्लिम बाहुल लिक्षित्र है मल्लापुरम में पार्टी की एमर्जंसी बैठक में लीग ने प्रस्ताव पारिद करते हुए कॉंग्रेस के नेताओं से अपील की है कि वे अपनी सेकुलर साख को कम नहुने दे प्रेंका बाड़रा ने अपने क्वीट में कहा था कि भूमी पूजन कारिकम राष्ट्रे एकताब बंधुत्व और राष्ट्रे समागम का अवसर बनेगा मुस्लिम लीग के प्रस्ताव में कहा गया कि कॉंग्रेस एक सेकुलर पार्टी है हम प्रेंका गांधी सहित इसके कुछ नेताओं के बयानों से दुखी हैं जिन्हें हम अनुचित और गलत समय पर दिया गया मानते हैं लीग ने अपने नेताओं से भी कहा है कि वे इस मुद्दे पर स्वतंत्र रूप से अपनी राय न रखें कॉंग्रेस महसचिव केसी बेड़ो गोपाल सहित कई वरिष्ठ नेताओं ने मुस्लिम लीग के नेताओं से बात की और कहा कि वे जल्दबाजी में कोई फैसला न ले जबकि वधान सभाचुनाव महज नौ महीने ही दूर है प्रेंका गांधी के ट्वीट को लेकर मुस्लिम लीग के वरिष्ठ नेता एटी महमद बशीर ने आपत्ती जाहिर की थी डार्जमी कांग्रेस नेताओं की परिशानी उस समय बढ़ गई जब सत्ताधारी सी पीम और दूसरी पार्टियां लीग को इस मुद्दे पर रुख स्पष्ट करने के लिए कहने लगे चिंतित नेताओं ने पार्टी हाई कमांड से मुद्दे को शान्त करने के लिए हस्त क्षेप की मांग की मुस्लिम लीग के नेताओं से अच्छे संबंध रखने वाले पूर्व उपमुख्यमंतरी ओमान चांडी ने कहा लीग यूडियफ का भरोसे मंद साथी है फूट डालने की कोई कोशिश कामयाब नहीं होगी लीग के नेता पीगे कोहाली कुट्टी ने बाद में यही कहा सत्तर के दशक के आखरी वर्ष में कॉंग्रेस की अगवाई में बनी यूनाइटेड डिमोक्रेटिक फ्रंट में लीग शुरुआत से ही साच्छेदार है लेकिन इससे पहले मुस्लिम लीग लेफ्ट कैम्प में भी थी और 1967 में सत्ता में साच्छेदार भी थी अल्प संक्यकों के वोट बैंक पर नज़र रखते हुए सीपियम लीग के असंतुष्ट नेताओं पर कुछ समय से लुभाने के कोशिश में है पार्टी ने पहले लीग में रहे कई नेताओं जिसमें पूर्वर सांसर्टी के हमसा और केटी जलीज जैसे नेताओं को पिनरई सरकार में मंतरी बनाया गया बाबरी मस्जिद को गिराए जाने के बाद मुस्लिम लीग में बिखराव हो गया था जब वरिष्ठ नेता सुलिमन सहित सहित दूसरे नेता कॉंग्रिस के साथ पार्टी के गठवंधन पर सवाल उठाते हुए बाहर चले गए UDF में कॉंग्रिस के बाद मुस्लिम, लीग, दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है विरो रिपोर्ट, न्यूज ओफ इंडिया मोदी की तारीफ और फिर राम मंदिर के निर्मान से खुश होने पर M.K. स्टालिन ने एक विधायक को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया DM के विधायक K.K. सेलवं ने इस कारवाई के बाद कहा कि DM के फैमिली पार्टी की तरह काम कर रही है 1000 Lights विधान सभक शित्र से विधायक सेलवं ने BJP दफ्तर का दौरा किया था जिसके बाद पार्टी ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है खबर है कि सेलवं जल्द ही JP नड़ा की मौझूदगी में BJP का दामन थामेंगे DM के अध्यक्ष MK स्टालिन ने पार्टी की एक विध्यप्ती में कहा कि DM के मुख्याले कारियाले सचिव और कार्यकारी समिती के सदस्य केके सेलवं को आज से उनके पदभार से मुक्त किया जाता है 1000 लाइट्स विधान सबाक्षेत्र का प्रतिन दित्व करने वाले सेलवं अपने दिल्ली दौरे के दौरान सोशासन के लिए मूदी सरकार की तारीफ कर चुके हैं और आयुध्या में राम मंदर निर्मान के लिए उनके दौरा किये जा रहे प्रयासों के लिए शुभ कामनाएं भी दी बीजेपी में शामिल होने के अटकलों के बीज उन्होंने ऐसी खबरों को खारिच किया और ये कहते रहे कि वे दिल्ली में केंद्रे रेल मंत्री प्यूश कोयल से मुलाकात कर अपने वधहन सबक्षेत्र की वेल पर्योजनाओं पर चर्चा के लिए आये थे उन्होंने कहा कि इस दौरान उन्होंने अवसर का लाभ उठाते हुए नड़ा से भी मुलाकात की और उनसे अयुध्या की तरह रामेश्वरम और भगवान राम से जुड़े अन्यस्थलों को विकसुप करने के लिए अनुरोध किया थाउजन लाइट्स चेननई में एक एहम निर्वाचंग ख्षित्र है इस विधान सभा सीट के अंतरगत लोकप्रिया अभिनेता और शीर्ष राजनेता आते हैं डीम के अध्यक्ष अंके स्टालिन भी इस सीट से चुनाव लड़ चुके हैं विरो रिपोर्ट निउस अफ पूरा हो गया लेकिन अब कॉंग्रेस को भी राम की याद सताने लगी पिछले एक सपता से कॉंग्रेस के दिगज नेताओं के बयानों से ऐसा लग रहा है कि उनको अब समझ आ गया है कि बिना राम के नईया पार होने वाली नहीं है कॉंग्रेस के दिगज नेताओं ने र राम मंदिर का ताला खुलवाया था और पूजा शुरू हुई थी। लेकिन अब कॉंग्रेस के युवराज भी राम लला के सामने दंडवत हो गए। अब तक कॉंग्रेस ही आगे बढ़कर बीजे पी पर तंस किया करती थी कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारीख नहीं बताएंगे। चुनाबों में ये कॉंग्रेस जिनारा बहुत गुंचता था। लेकिन जैसे ही पांच अगस्त की तारीख मुकमल हुई कॉंग्रेस के सुर बदल गए। क्योंकि अब वो इस मामले में खुद को अकेला पाने लगी। कॉंग्रेस के पूरवध्धक्ष राहुल गांधी ने अयूध्या में राम मंदर नर्मान के लिए भूमी पूजन होने के बाद कहा कि भगवान राम मन की गहराईयों में बसी मानवता की मूल भावना है और वे भी घृणा एवं अन्याय में प्रकट नहीं हो सकते। हलाकि राहुल गांधी के स्ट्वीट का मूल भाव पियम मोदी पर निशाना साधना ही रहा। इसलिए मुस्लिम लीग ने राहुल के स्ट्वीट को नोटिस नहीं किया। लेकिन प्रियंका वाड़वा के ट्वीट से जरूर भड़ा गई और किरल में कॉंग्रेस का गड़बंदन खत्रे में पड़ गया। कॉंग्रेस की स्थिती बहुत ही पेचिदा हो गई है। अब तक वो जिस मुद्दे पर बीजेपी को घिरते रहे अब बात उस मुद्दे के समर्थन की थी। क्योंकि पूरा देश राम मंदर बनने की खुशी जाहिर कर रहा था। अब कॉंग्रेस के सामने केवल एक ही विकल्प बचता था कि वो राम मंदर का समर्थन करे। कॉंग्रेस ने भगवान वराम से नजदी की बनाई लेकिन वराम मंदर पर कुछ भी कहने से बचे। इतना ही नहीं कॉंग्रेस ने अपने प्रवक्ताओं को भी टीबी डिबेट्स में जाने से मना कर दिया। ताकि उनके प्रवक्ताओं को इस मामले में पार्टी का स्टैंड न रखना पड़े। दरसल मामला तो यहां यह है कि पार्टी को खुद अपने स्टैंड पर कन्फ्यूजिन हो रही है वो कैसे क्लियर करें कॉंग्रेस महासचेव प्रेंका गाधी वाडरा ने एक बयान जारी कर कहा कि राम मंदिर का निर्मान प्रास्ट्रिय एक्ता भाईचारे और सांस्कृतिक सद्भाव का प्रतीक होगा मध्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भुपाल में अपने दिवास पर हनुमान चालिसा का पाठ किया और कहा कि हम मध्यप्रदेश के लोगों की ओर से अयोध्या में ग्यारह चांदी की एट भेज रही है कॉंग्रेस के प्रवक्ता और लोगसभासान सद मनीश तिवारी ने भी इस अविसर पर देश के लोगों को बधाई दी सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का कॉंग्रेस ने पहले ही स्वागत किया है जिसने अयोध्या में राम मंदिर के निर्मान का मार्ग प्रशस्त किया था कॉंग्रेस नेता अब श्रीय लेने की कोशिश कर रही है पार्टी के वरिष्ठ नेता जितन प्रसाद ने कहा, कॉंग्रेस पार्टी ने पहले ही राम मंदिर के निर्मान का स्वागत किया ये हर हिंदू के लिए और व्यक्तिकत रूप से मेरे लिए भी आस्था की बात है मुझे खुशी है कि राम मंदिर का निर्मान हो रहा है राज्य सरकान ने राम वन गमन पत के लिए 75 स्थानों की पहचान की है कॉंग्रेस दिबंगत पूर्व प्रधन मंत्रियों राजीव गांधी और पीवी नरसिमहराव द्वारा मंदिर के मुद्दे पर किये गए कारियों को बता रही है नवजोत सिंग सिध्धू की पतनी नवजोत को और सिध्धू ने ऐसा बड़ा धमा का किया जिसकी गौंच सिर्फ कैप्टेन अमरिंदर सिंग ही नहीं बलकि दिल्ली में बैठी सूनिय गांधी और प्रेंका वाड़ा तक भी जा पहुँची नवजोत को और सिध्धू ने कहा कि वे अपने पती के साथ बीजेपी में फिर से जा सकती हैं लेकिन इसके लिए शर्थ ये है कि बीजेपी अकाली दल का साथ छोड़ दे असल में ऐसा कहकर नवजोत को और ने एक बड़ा सियासी दाउं चला उन्होंने न सिर्फ बीजेपी में वापसी की बात कही बलकि आम आदमी पार्टी के केजरिवाल की भी जम कर तारीफ की डॉक्टर नवजोत को और सिध्धू ने कहा कि वो पहले भी कहती थी और आज भी अपने उसी स्टैंड पर कायम है यदि बीजेपी अकाली दल का साथ छोड़ दे तो वापसी के बारे में वो सोच सकती है डॉक्टर नवजोत ने आम आदमी पार्टी के सुप्रीमों और दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल के सराहना की है उन्होंने कहा कि अरविंद केजरिवाल जब दिल्ली की सब्ता में आये थे तो उन्होंने अपनी सेहत पॉलिसी अरविंद केजरिवाल के समक्ष रखी थी इसे मान कर केजरिवाल ने दिल्ली में मुहला क्लिनिक खोले और इसके माध्यम से उन्होंने वहां सेहत सेवाओं में चमतकारी सुधार किये नवजोद सिंग सिध्धू की राजनी थी और कॉंग्रिस में भूमिका पर उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार ने उनको जो जिम्मधारी सोपी है उन्होंने बखुभी निभाया है उन्होंने कहा कि नवजोद सिंग सिध्धू अकेले ऐसे विधायक हैं जिन्होंने लॉकडाउन के दौरान अपनी जेब से करोडों रुपए खर्च कर जरूरत मंद परिवारों को राशन महया करवाया पंजाब में जहरली शराब से हुई मौतों के मामले पर डौर सिध्धू ने कहा कि दोशी कोई भी हो उसे गरफदार करके उसकी संपत्ती जब्त करने चाहिए उन्होंने मृतकों के परिवारों के साथ समवेदना भी जाहिर की है अशोक गहलोत के पास बहुमत का दावा है, सरकारी अमला जमला है, पुलिस का साथ है सचिन पाइलेट और उनके समर्थकों पर हर किसम का दबाव डालने से लेकर पाइलेट पर लगातार हमला करने की अदा है बावजूद इसके गहलोत अंदर ही अंदर पाइलेट से बहुत डरे हुए हैं करीब महीने भर से जारी पाइलेट की चुपी से कॉंग्रिस के अंदर खलबली मची हुई है वजह ये है कि गहलोत को इस बात का अंदाजा नहीं लग पा रहा है कि आखिर सचिन पाइलेट की आगे की रणनीती क्या होगी मंतरी और विधायकों को टटोलने पर कुछ स्वीकार भी कर रही है कि वे इस बात से परिशान है कि पाइलेट खेमे में आखिर ऐसी क्या रणनीती चल रही है जो इतने हमले होने के बाद भी पाइलेट खुद कोई जवाब नहीं दे रहे उधर पाइलेट खेमे के निताओं का कहना है कि पाइलेट न्यायलाय में चल रहे मामलों की वज़े से चुप हैं वे समय आने पर अपनी चुपी जरूर तोड़ेंगे मुख्यमंत्री कॉंग्रिस में बगावत के पहले दिन से ही लगातार हमले बोल रहे हैं मुख्यमंत्री ने पाइलेट को नकारा और निकम्मा तक कह दिया परिवहन मंत्री प्रताप सिंग्खाचर यावास ने कहा कि जब वे छात्र राजनीती में थे तो पाइलेट नेकर में घुमते थे इन व्यक्तिकत हमलों के बाद भी पाइलेट के चुपी नहीं तूटना गहलौत खे में को ही नहीं प्रदेश के राजनीताओं को भी हैरानी में डाल रहा है कि आखिर पाइलेट चुप क्यों है जबकि पाइलेट प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए बोलने में हर पल आगे रहे है पाइलेट ही नहीं प्रदेश संगठन के भी ऐसे तमाम पदाधिकारी हैं जिन्हें पाइलेट ने एहम पदों पर संगठन में जिम्मेदारी दी है लेकिन वे भी आज चुप हैं पाइलिट के साथ प्रदिश कारियालाई में बैठने वाले पदाधिकारी तो पहले दिन से ही PCC आना बंद कर चुके है पाइलिट गुट के एक दो लोगों को छोड़ दिया जाए तो सभी को अब विधान सभा का सत्र शुरू होने का ही इंतजार है राम मंदर के निर्मान की शुरुवात होने की खबर आने के बाद अचानक कॉंग्रेस के कुछ नेता राम की भक्ती में लीईन हो गए कोई अपने को हिंदू बताने लगा कोई परम राम भक्त कमलनाथ और दिग्विजे सिंग ने तो पूरी नोटंकी ही कर डा ली और इस बात से कॉंग्रेस में अब विवात शुरू हो गया कॉंग्रेस के ही नेताओं को कमलनाथ और दिग्विजे सिंग की ये नोटंकी पसंद नहीं आई और इसकी बाकाइदा शिकायत सोनिया गांधी से कर दी गई कॉंग्रेस के लोग सभा सदसे टियन प्रतापन ने राममंदर निर्मान के लिए हुए भूमी पूजन के संदर्व में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरियों कमलनाथ और दिग्विजे सिंग की प्रतिक्रिया पर आपत्तिजत आई है प्रतापन ने पाल्टी अध्यक्ष सुनिया गांधी को पत्र लिख कर कहा कि कॉंग्रेस अती धार्मिक रास्ट्रवाद के पीछे नहीं भाग सकती केरल के त्रिशूर से सांसद ने भी ये बात कही कि कॉंग्रेस महसचिव प्रयंका गांधी वाडरा द्वारा राममंदिर को लेकर जो रुख अपनाया गया है वो स्वीकार्य है क्योंकि उन्होंने एक्ता की बात की है गोर दलब है कि कमलनात ने राममंदिर के लिए भूमी पूजन का स्वागत करते हुए कहा था कि पूर्व प्रधान मंतरी राजीव गांधी ने राममंदिर का ताला खुलवाया था और बहुत समय से हर भारतवासी की ये आकांगशा थी कि व्राम मंदिर का निर्मान हो कमलनात ने भोपाल में प्रदेश कॉंग्रिस कमिटी की कारले के मुख्यद्वार पर भगवान फ्रीराम की तस्वीर के सामने दीप प्रज्वलितकर, दीपोथसव की शुरुवात की और आरतिकर भगवान राम का पूजन भी किया दिगविजे सिंग ने भी राम मंदर निर्मान के आरंभ का स्वागत किया हालांकि उन्होंने भूमी पूजन के मुहुर्ट को लेकर सवाल खड़े किये प्रतापन ने सोनिय गांधी को लिखे पत्र के बारे में पूछे जाने पर कहा कमलनात और दिगविजे सिंग की प्रतिक्रिया बहुत खराब थी कॉंग्रेस का रुख बीजे पी के हिंदुत्व के रुख का समर्थन करना नहीं है उन्होंने कहा मेरा नाम प्रतापन है मैं भी हिंदु हूँ मैं भगवान की आराधना करता हूँ मैं अक्सर भगवान श्री कृष्ण के मंदिर जाता हूँ और आशिरवाद लेता हूँ लेकिन हम उस हिंदुत्व का समर्थन नहीं कर सकते जो बीजेपी और आरेसेस का है प्रतापन ने पत्र में कहा कि हम अतिधार्मिक वराश्टरवाद के पीछे इसके नरम स्वरूप के साथ भाग नहीं सकते हमें इस हालात का एहसास करना चाहिए और तत्काल विकल्प को स्विकार करना चाहिए ये एकता सोहार्द्र और सहिशनुता की राजनीती की विरासत पर आधारित होना चाहिए ओल इंडिया इमाम असोसियेशन के अध्यक्ष साजिद रशीदी बुरे फस गए है मुहमद साजिद रशीदी ने मंदिर तोड़ कर फिर से मस्जद बनाने की बात कही रशीदी के इस बयान से भड़की बीजेपी ने करारा जवाब दिया बीजेपी के प्रवक्ता और मुख्यमंत्र योगी अधित्यनात के सूचिना सलहकार शलब मणी त्रिपाठी ने जवाबी ट्वीट किया और कहा कि ये 500 साल पुराना भारत नहीं है मोदी जी का नया भारत है योगी जी का CAA प्रदर्शन पोस्टर कुर्की सरकारी वसूली ये सब याद है न वही जिससे बचने के लिए गुहार लगाते हुए सुप्रिम कोर्ट तक दोड़े थे यही भाब न रही तो टीवी स्क्रीन से निकल कर कभी भी चौराहों पर सरकारी पोस्टरों में चिपक जाओगे रशीदी ने कहा था कि इसलाम कहता है कि एक मस्जिद हमेशा एक मस्जिद होगी इसे कुछ और बनाने के लिए नहीं तोड़ा जा सकता हमारा मानना है कि ये एक मस्जिद थी और हमेशा एक मस्जिद ही रहेगी मस्जिद को मंदिर ध्वस्त करने के बाद नहीं बनाय गया था मगर अब मस्जिद बनाने के लिए मंदिर को ध्वस्त किया जा सकता है दरसल अयोध्या मेर व्राम मंदिर के भूमी पूजन से ठीक पहले All India Muslim Personal Law Board ने विबादत ट्वीट करते हुए कहा था कि बाबरी मस्जिद हमेशा थी और रहेगी सुप्रिम कोर्ट के फैसले पर सवाल उठाते हुए बोर्ड ने कहा कि ये फैसला अन्याएपूर्ण दमनकारी शर्मनाक है बहुसंक्यक तुष्टिकरण के आधार पर भूमी का पुनर निर्धारन कर दिया गया था ओल इंडिया मजलिसे इतिहाद मुस्लिमीन के चीफ असदुद्दीन उवैसी ने भी ऐसा ही ट्वीट किया उवैसी ने बाबरी मस्जिद और इसके विद्वन्स की एक एक तस्वीर शेयर करते हुए कहा कि बाबरी मस्जिद थी और रहेगी इंशाल्ला बता दें के प्रधान मंद्र नरेंद्र मोदी बुधवार को विधिवद भूमी पूजन के बाद राम मंदर की आधार शिला रख चुके हैं राम मंदर के शिला न्यास समारोह का शुब महूर्थ 32 सेकंड का था बारह बजगर 44 मिनट 8 सेकंड से लेकर बारह बजगर 44 मिनट 40 सेकंड तक रहा आधार शिला रखने के बाद प्यम मोदी ने देशवासियों को संबोधित किया प्यम ने कहा कि बरसों तक राम लला टैंट के नीचे रहे अब जल्द ही भव्यमंदिर बनेगा राम मंदिर भारतिय संस्कृति का आधुनिक प्रतीख भी बनेगा हमें आपसी प्रेम भायचारे के संदेश से राम मंदिर की शिलाओं को जोड़ना है